Hello friends, cook with taste channel में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम बनाएंगे soft soft mini idli, वह भी बढ़िया सी चटनी के साथ। इस चटनी के साथ इन इडली का बढ़िया कॉम्बिनेशन है। तो आइए इडली बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए ये मैंने दो बाउल सूजी ले ली है। अब हम इसमें एक बाउल दही डालेंगे। जिस बाउल से आपने सूजी ली है, दही भी सेम बाउल से ही डालें। अब हम इसमें पानी डाल देंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। हम इसका बैटर रेडी करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, दही और सूजी हमारे अच्छे से मिक्स हो गए हैं। थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए हम इसका बैटर बना लेंगे। ये देखिए बैटर की कंसिस्टेंसी। अब हम इसे ढककर आधे घंटे के लिए रख देंगे, जिससे कि सूजी हमारी अच्छे से फूल जाए। तब तक हम बढ़िया सी चटनी रेडी कर लेते हैं। चटनी रेडी करने के लिए कढ़ाई में दो छोटे चम्मच कुकिंग ऑयल डालेंगे। ऑयल जैसे ही गर्म हो जाए, हम इसमें आधा छोटा चम्मच उड़द दाल डाल देंगे, आधा छोटा चम्मच चना दाल डाल देंगे। कुछ सेकंड के लिए दाल को हम पका लेंगे, जिससे कि दाल का कच्चापन चला जाए। इसके बाद हम इसमें आधा छोटा चम्मच सरसों डाल देंगे और सरसों को अच्छे से चटकने देंगे। एक दो पिंच हींग डाल देंगे। हींग से चटनी में फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है। कड़ी पत्ता डाल देंगे और सात से आठ दाने हम लहसुन के डाल देंगे। लहसुन डालने से चटनी में टेस्ट कई गुना बढ़ जाता है। अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो स्किप भी कर सकते हैं। कुछ सेकंड के लिए हम इसे पकाएंगे, जिससे कि लहसुन का कच्चापन चला जाए। इसके बाद हम इसमें रफली चॉप किए हुए टमाटर डालेंगे। ये मैंने तीन बड़े साइज के टमाटर को कट किया हुआ है। तीन से चार साबुत लाल मिर्च डाल देंगे, मिक्स कर देंगे। अब हम इसमें आधा गिलास पानी डाल देंगे और इसे दो से तीन मिनट के लिए ऐसे ही बॉईल कर लेंगे। स्वादानुसार नमक डाल देंगे और आधा छोटा चम्मच लाल देगी मिर्च पाउडर डाल देंगे। इससे हमारी चटनी में कलर बढ़िया आता है। मिक्स कर देंगे और दो से तीन मिनट के लिए हम टमाटर को ऐसे ही बॉईल होने देंगे। इसके बाद हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे ठंडा कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, आधा घंटा हो गया है। सूजी हमारी पहले से गाढ़ी हो गई है और ये अच्छे से फूल भी गई है। बैटर हमारा पहले से गाढ़ा हो गया है। थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए हम बैटर की कंसिस्टेंसी को एडजस्ट करेंगे। मिक्स कर देंगे।
ये देखिए फ्रेंड्स, बैटर की कंसिस्टेंसी। अब हम इसमें स्वादानुसार नमक डाल देंगे और नमक को अच्छे से मिक्स करेंगे। इस इडली के साथ इस चटनी का बहुत ही बढ़िया कॉम्बिनेशन है। आप भी इस इडली के साथ इस चटनी को एक बार ज़रूर बनाएं, आपको भी बहुत ही पसंद आएगी। अब हम बैटर में से आधा बैटर हम बाउल में शिफ्ट कर लेंगे। पहले हम आधे बैटर में इनो मिलाएंगे। अगर हम सारे बैटर में फ्रेंड्स इनो मिला देते हैं तो पहले बैच की हमारी इडली फ्लफ़ी बन जाती है, लेकिन बाद वाली फ्लफ़ी नहीं बनती। इसीलिए हम बैटर को शिफ्ट कर लेंगे और इसमें आधा पाउच हम इनो डाल देंगे। बाकी के बचे हुए बैटर में हम इनो बाद में मिलाएंगे। थोड़ा सा हम पानी डाल देंगे जिससे कि इनो हमारा एक्टिवेट हो जाए। मिक्स कर देंगे। बैटर हमारा फ्लफी हो गया है। ये मैंने इडली स्टैंड ले लिया है। इडली स्टैंड को ऑयल से ग्रीस कर लें। अब इसमें से आधा आधा चम्मच बैटर हम इडली स्टैंड में डालेंगे। पूरा इडली स्टैंड हम नहीं भरेंगे क्योंकि हमने मिनी इडली बनानी है। आधा आधा चम्मच बैटर हम इसमें डाल देंगे और अपनी बढ़िया सी इडली को रेडी करेंगे। कुकर में पानी को गर्म होने के लिए रख देंगे। यह प्रोसेस हमने फटाफट करना है। पानी भी हमारा गर्म हो गया है। अब हम इडली स्टैंड को कुकर में रख देंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे। कुकर को हम बंद कर देंगे और इसकी सीटी को निकाल देंगे और मीडियम फ्लेम पर 10 से 12 मिनट के लिए हम इडली को बनने देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, अब मैं आपको दिखाती हूँ कितनी फूली फूली हमारी इडली बनकर रेडी हुई है। स्टैंड को हम सावधानी से बाहर निकाल लेंगे और इसे ठंडा कर लेंगे। ठंडा करने के बाद हम इडली को चम्मच की हेल्प से निकाल लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी बढ़िया मिनी इडली बनकर हमारी रेडी हुई है। इसकी जाली देखकर ही आपको पता चल रहा होगा इडली हमारी कितनी सॉफ्ट बनी है। इसी तरह सारी इडलियों को हम प्लेट में निकाल लेंगे। टमाटर की चटनी भी हमारी ठंडी हो गई है, इसे भी मैंने ग्राइंड कर लिया है। ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी बढ़िया चटनी बनकर हमारी रेडी हुई है। इस चटनी के साथ इडली की रेसिपी आप एक बार ज़रूर बनाएं, आपको भी बहुत ही पसंद आएगी। हाँ तो फ्रेंड्स, मिनी इडली और चटनी की रेसिपी आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। Thanks for watching, good bye. आप हमारी ये रेसिपीज़ भी ट्राई कर सकते हैं।